प्यारे बच्चों, क्लास ट्वेल्थ विषय इतिहास weekly test के लिए महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी प्रश्न आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। चैनल पर पहली बार है तो जरूर सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि परीक्षा से संबंधित विभिन्न विषयों के महत्वपूर्ण प्रश्न आपको इस चैनल के माध्यम से प्राप्त होते रहेंगे। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। सबसे पहला आपका क्वेश्चन है, इब्न बतूता कौन थे? तो इब्न बतूता कौन थे? एक चीनी यात्री, एक अरबी यात्री, एक यूरोपियन यात्री या एक भारतीय यात्री? तो यह हो जाएगा एक अरबी यात्री थे। दूसरा है, किस यात्री ने रिहला नामक पुस्तक लिखी? तो रिहला नामक पुस्तक जो है इब्न बतूता ने लिखी थी। दूसरा का आपका बी हो जाएगा। अल बरूनी ने भारत का दौरा किस शासक के शासनकाल में किया था? तो ये जो किया था वो किया था मह-, महमूद गज, गजनवी के समय में। तो यहाँ तीसरा का सी हो जाएगा। मार्को पोलो किस देश से थे? तो मार्को पोलो जो थे वो आपका इटली देश से थे। इब्न बतूता की यात्राओं का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो यहाँ पर शिक्षा भी हो सकता है या अन्वेषक हो सकता है। मेरे हिसाब से डी होना चाहिए, अन्वेषण। अलवार संत मुख्यतः किस देवता की पूजा करते थे? तो ये जो है हमेशा विष्णु की पूजा करते थे, तो यहाँ बी हो जाएगा। कबीर किस धार्मिक परंपरा में एक प्रमुख व्यक्ति थे? तो कबीर जो थे वो भक्ति आंदोलन के थे, तो यहाँ पर डी हो जाएगा। कौन सा विचार भक्ति और सूफी परंपरा में साझा है? तो यहाँ है साझा जो है वह है आपका एकेश्वरवाद, मतलब एक ईश्वरवाद। सूफीवाद में खान का क्या होता है? तो खान का जो है वो एक धार्मिक स्थल है। किताब उल हिंद किसकी रचना है? तो किताब उल हिंद जो है वो अल बरूनी की रचना है। अब अगला क्वेश्चन है, अल बरूनी ने किस पुस्तक को अपनी सबसे महत्वपूर्ण कृति माना और इसमें उन्होंने किस विषय पर विस्तार से लिखा है? तो किताब उल हिंद अरबी में लिखी गई अलबरूनी की एक कृति है। इसकी भाषा सरल और स्पष्ट है। यह एक विस्तृत ग्रंथ है जिसमें धर्म और दर्शन, त्योहारों, खगोल विज्ञान, रीति रिवाजों तथा परम, प्रथाओं, सामाजिक जीवन, भार तौल तथा मापन विधियों, मूर्तिकला, कानून, मापतंत्र, विज्ञान आदि विषयों का विवेचन किया गया है। बारह है, सूफीवाद की मुख्य विशेषता क्या है? तो सूफीवाद दार्शनिक सिद्धांत पर आधारित था, आधारित है, यहाँ आधारित हो जाएगा, आधारित।
सूफीवाद ने इस्लामी कट्टरपन को त्याग दिया एवं धार्मिक रहस्यवाद को स्वीकार किया। सूफी इस्लाम धर्म के कर्मकांडों एवं कट्टरपंथी विचारों के विरोधी थे, फिर भी इस्लाम धर्म एवं कुरान की महत्ता को वे स्वीकार करते थे। सूफी संत एकेश्वरवाद में विश्वास करते थे। अगला है, सती प्रथा के बारे में बर्नियर ने क्या जानकारी दी? तो निम्नलिखित जानकारी दी। पहला कि कुछ महिलाएं प्रसन्नता से मृत्यु को गले लगा लेती है, अन्य को मरने के लिए बाध्य किया जाता है। दूसरा है, सती प्रथा यूरोप की प्रथाओं से अलग थी। किसी जीवित व्यक्ति को जलाने की प्रथा उसे अमानवीय प्रतीत हुई। तीसरा है, बल और विधवाओं के प्रति भी लोगों के मन में कोई सहानुभूति नहीं दिखाई देती थी। इस प्रक्रिया में ब्राह्मण, पुजारी तथा घर की बड़ी महिलाएं हिस्सा लेती थी। उसे परिवार की इन महिलाओं का व्यवहार भी अजीब लगा। एक महिला होकर भी वह दूसरी महिला की पीड़ा को महसूस नहीं कर पा रही थी। पांचवा है, यह एक क्रूर प्रथा थी। स्त्री की चीखें पुकार भी किसी का दिल नहीं पिघला पा रही थी। चौदह है, बाबा गुरु नानक के मुख्य उद्देश्यों का वर्णन कीजिए। इन उपदेशों का किस तरह प्रचारण हुआ? तो गुरु नानक देव जी के मुख्य उपदेश निम्नलिखित है। एक ईश्वर, उन्होंने सभी धर्मों में एक ईश्वर की उपस्थिति पर बल दिया और कहा कि सभी धर्म एक ही सत्य की ओर ले जाते हैं। दूसरा है सर्व समभाव, उन्होंने जाति, धर्म, लिंग या रंग के आधार पर किसी भी प्रकार के भेदभाव का विरोध किया और सभी मनुष्यों को समान माना। कर्म कांडों का त्याग, उन्होंने कर्म कांडों और बाहरी दिखावे के बजाय आंतरिक शुद्धता और ईश्वरीय प्रेम पर जोर दिया। निरंकार, उन्होंने निरंकार ईश्वर में विश्वास किया और कहा कि ईश्वर को किसी मूर्ति या रूप में नहीं देखा जा सकता। संतोष, उन्होंने संतोष और त्याग का जीवन जीने का उद्देश्य दिया। कर्म योग, उन्होंने कर्म योग यानी कर्म करते हुए मोक्ष प्राप्त करने का मार्ग दिखाया। सत्संग, उन्होंने सत्संग यानी सज्जनों का संग करने का महत्व बताया। उद्देश्यों का उपदेशों का प्रचार, तो गुरु नानक देव जी ने अपने उद्देश्यों का प्रचार पैदल यात्रा करके किया। उन्होंने भारत के विभिन्न हिस्सों और पड़ोसी देशों का भ्रमण किया और लोगों को अपने उपदेश उपदेशों से अवगत कराया। उनके साथ उनके शिष्य भी यात्रा करते थे। गुरु नानक देव जी ने अपनी बातों को सरल भाषा में रखा ताकि आम लोग भी उन्हें आसानी से समझ सके। उन्होंने गीतों और कहानियों के माध्यम से भी अपने विचारों को व्यक्त किया। उनकी वाणी को गुरु ग्रंथ साहिब में संकलित किया गया है, जो सिखों का पवित्र ग्रंथ है। गुरु नानक देव जी के बाद उनके शिष्यों ने भी उनके उपदेशों का प्रचार जारी रखा। इस तरह गुरु नानक देव जी के उपदेशों का प्रभाव पूरे भारत में फैल गया और सिख धर्म का जन्म हुआ।
पंद्रह है, जाति व्यवस्था के संबंध में अल बरूनी की व्याख्या पर चर्चा कीजिए। तो अल बरूनी ने भारतीय जाति व्यवस्था को अन्य समुदाय में प्रचलित प्रतिरूपों के माध्यम से समझने और व्याख्या करने का प्रयास किया। अल बरूनी ने लिखा है कि प्राचीन फारस में चार सामाजिक वर्गों की मान्यता थी, जैसे घुड़सवार और शासक वर्ग, भिक्षु, अनुष्ठानिक पुरोहित एवं चिकित्सक वर्ग, खगोल शास्त्री तथा अन्य वैज्ञानिक वर्ग और अंत में कृषक वर्ग। इस प्रकार वह यह बताना चाहता था कि ये सामाजिक वर्ग विभाजन केवल भारत तक ही सीमित नहीं थे, बल्कि इस्लाम में भी समानता के सिद्धांत के बावजूद धार्मिकता के पालन में भिन्नता थी। जाति व्यवस्था प्रकृति के विरुद्ध। जाति व्यवस्था के संबंध में अलबरूनी ब्राह्मणवादी व्याख्या को मानते थे, पर इसके बावजूद अलबरूनी ने अपवित्रता की मान्यता को अस्वीकार कर दिया। उनके अनुसार जाति व्यवस्था में शामिल अपवित्रता की अवधारणा प्रकृति के नियमों के खिलाफ थी। लास्ट क्वेश्चन है, सूफी धर्म के मुख्य धार्मिक विश्वासों और आचारों की व्याख्या कीजिए। तो इस्लाम की आरंभिक शताब्दियों में कुछ धार्मिक लौंगी का झुकाव रहस्यवाद तथा वैराग की ओर बढ़ने लगा। इन लोगों को सूफी कहा जाने लगा। सूफी मत के मुख्य धार्मिक विश्वासों और आचारों का वर्णन इस प्रकार है। पहला, सुक्रियों ने रूढ़िवादी परिभाषाओं तथा धर्माचारों द्वारा की गई कुरान और सुन्ना मतलब पैगंबर के व्यवहार की बौद्धिक व्याख्या की आलोचना की। उन्होंने कुरान की व्याख्या अपने निजी अनुभव के आधार पर की। उन्होंने मुक्ति प्राप्ति के लिए ईश्वर की भक्ति और उनके आदेशों के पालन पर बल दिया। उन्होंने पैगंबर मोहम्मद को इंसान एक कामिल बताते हुए उनका अनुसरण करने की सीख दी। परमात्मा के संबंध में सूफी साधकों का विचार था कि परमात्मा एक है। उनका मानना था कि वह अद्वितीय पदार्थ है जो निरपेक्ष है, अगोचर है, अब परिमित है और नानातत्व से परे है, वही परम सत्य है। मनुष्य के संबंध में सूफी साधकों का विचार था कि मनुष्य परमात्मा के सभी गुणों को अभिव्यक्त करता है। वे किसी अलौ औलिया या पीर की देखरेख में जित नाम का जाप, चिंतन, समा मतलब गाना, रक्स मतलब नृत्य, नीति चर्चा, सांस पर नियंत्रण आदि क्रियाओं द्वारा मन को परिशिक्षित करने के पक्ष में थे। सूफियों के अनुसार ईश्वर सर्वशक्तिमान है, उनका निवास सृष्टि के कण कण में है, सभी जीव उसी से उत्पन्न होते हैं, इसलिए सभी जीव एक समान है। सूफी मत के अनुसार मानव सेवा तथा जरूरतमंद लोगों की सहायता करना प्रभु भक्ति करने के समान है। इसी उद्देश्य से शेख निजामुद्दीन औलिया के खानकाह में एक सामुदायिक रसोई मतलब लंगर चलाई जाती थी, जो फुतू मतलब बिना मांगी सा खैर पर चलती थी। सुबह से देर रात तक चलने वाले इस रसोई में सभी वर्गों के लोग भोजन करते थे। नौवा है सूझी मत के अनुसार मतलब सू, सूझी लिखा गया, सूफी मत के अनुसार मनुष्य को संसारिक पदार्थों के साथ मोह नहीं करना चाहिए।
सूफी मत में मुर्शिद मतलब गुरु को बहुत ऊंचा स्थान दिया गया है। मुर्शिद ही मनुष्य को सच्चा मार्ग दिखाता है। तो ये थे कुछ महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी प्रश्न। आशा करते हैं वीडियो आपके लिए उपयोगी।